किसान भाइयों, धान के जिस फसल को अभी आप देख रहे हैं वो कृषि धन कंपनी की गंगा एक सौ निन्यानवे धान की वैरायटी है। बहुत अच्छा वैरायटी है, कंसा कल्ले बहुत अच्छा निकले हैं, कंसा बहुत आया अच्छा आया हुआ है। तो ये गभोट अवस्था में है। अभी हम इसमें लास्ट स्प्रे करने वाले हैं, इस धान में लास्ट स्प्रे। तो ऊपर से तो बहुत अच्छा दिख रहा है, लेकिन जब अंदर से हमने तना को देखा तो इसमें जो है बीपीएच लग गया है, ब्राउन प्लांट हॉपर, जो सफ़ेद फुटका है वो लगा हुआ था। हमने नीचे देखा, बहुत अच्छा कल्ले आए हुए हैं, जैसा कि अभी आप देख सकते हैं। बाकी इसमें सफ़ेद फुटका लग गया था, जैसा कि अभी आप वीडियो के फुटेज में भी देख सकते होंगे। अभी और अच्छे से क्लियर मैं आपको दिखाता हूँ। ये एक एक दो दो पौधा दिख रहे हैं। अभी मैं आपको जो बाजू में जो पौधा है उसमें से मैं आपको क्लियर अच्छी तरह से दिखाता हूँ और बताने भी वाला हूँ कि आप कौन-कौन से लास्ट स्प्रे में कौन-कौन सा दवाई को आप ले सकते हैं। अभी मैं जैसे ही जो कल्ले हैं उनको झटकार रहा हूँ तो नीचे सफ़ेद सफ़ेद जो भूरा सफ़ेद फुटका जो है वो नीचे गिर रहा है। अभी आपको और अच्छे से दिख जाएगा क्लियर। थोड़ा सा मैं आपको जूम करके भी दिखा देता हूँ नज़दीक से थोड़ा सा। ये देखिए, आप देख सकते होंगे पाँच पाँच छः छः एक एक पौधे में दिख रहे हैं सफ़ेद फुटका। और फुटके का मेन जो पहचान है, सफ़ेद फुटका या जो भी फुटका हो, बीपीएच ब्राउन प्लांट हो पर हो, माहू हो, वो हमेशा तिरछा ही चलते हैं। जैसे कि अभी आप देख सकते हैं जो चल रहे हैं वो तिरछा ही चल रहे हैं। और एक एक पौधा में उसमें पाँच छः था, इसमें तकरीबन दस बारह हैं, क्योंकि पीछे साइड भी हैं सफ़ेद फुटका और सामने साइड भी हैं। ये देखिए पीछे साइड भी फुटका लगे हुए हैं सफ़ेद। तो ऐसा तो लगा हुआ है, ये है इसकी पहचान फुटका की। तो इसके लिए हम लोग इस्तेमाल करने वाले हैं जो पाइमेट्रोजिन पचास परसेंट और उसके साथ बीपी मतलब बीपीएमसी फेनोबाकार पचास परसेंट इसी इन दोनों का इस्तेमाल करने वाले हैं। उसके साथ में हम लोग इथियान साइपर का इस्तेमाल करेंगे, जिसमें इथियान चालीस परसेंट और साइपरमेथ्रिन पाँच परसेंट होता है, और उसके साथ एक ठो फंगीसाइड इस्तेमाल करने वाले हैं एजोक्सी स्ट्रोबिन और डाइफेनाकोनाजोल, जो कि कई कंपनी के अलग अलग नाम से आता है। इन चारों को मिक्स करके लास्ट स्प्रे हम लोग चलाने वाले हैं धान की फसल में। 120 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से हम लोग पाइमेट्रोजिन को डालने वाले हैं। 120 ग्राम प्रति एकड़ 8 से 10 टंकी बनाकर एक एकड़ में इस्तेमाल करने वाले हैं पाइमेट्रोजिन को, 50 परसेंट डब्ल्यू जी को, और साथ ही में बी पी एम सी पाँच सौ एम एल प्रति टंकी प्रति एकड़ के हिसाब से 15 लीटर पानी में 50 एम एल के हिसाब से 500 एम एल बी पी एम सी को 150 से 200 लीटर पानी में घोलकर एक एकड़ में इस्तेमाल करने वाले हैं। 8 से 10 टंकी बनाकर बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। जो सफ़ेद फूट का हरा और जो भूरा, तीनों को यह तुरंत मार देता है, नॉकडाउन एक्शन है। ये जो बीपीएमसी है फेनुबाकार पचास परसेंट इस इसका इस्तेमाल करने वाले हैं हम लोग पाइमेट्रोजिन के साथ में। साथ ही साथ में हम लोग इथियान और साइपरमेथिन, इथियान चालीस परसेंट और साइपरमेथिन पाँच परसेंट का इस्तेमाल इसलिए करने वाले हैं जो माइट की समस्या आती है, रेड माइट की, जो लाल मकड़ी आती है, जो दाना काला काला हो जाता है, उसको भी ये जो इथियान और साइपरमेथिन उसको कंट्रोल कर देगा और साइपरमेथिन जो गंधी बग है उसको भी कंट्रोल कर देगा, इसलिए हम लोग इसको भी रखे हैं। और बात करें एजोक्सीस्ट्रोबिन और डाईफेनाकोनाजोल, तो जो एमिस्टार टॉप के नाम से आते हैं, इसका इस्तेमाल हम लोग इसलिए करने वाले हैं क्योंकि वह एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम सिस्टेमिक फंजीसाइड होता है जो एक साथ कई रोगों के ऊपर बहुत अच्छा काम करता है। जैसे फाल्स स्मट हो गया, आपका जो ब्राउन स्पॉट हो गया, उसके बाद बीएलबी हो गया, सबको बहुत ही आसानी के साथ बहुत अच्छा कंट्रोल करता है। प्रिवेंटिव और क्यूरेटिव दोनों में ही बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। नेक नेक ब्लास्ट को भी कंट्रोल कर देता है, गर्दन तोड़ जिसको हम बोलते हैं उसको भी ये जो एजोक्सीस्ट्रोबिन और डाईफेनाकोनाजोल है ये कंट्रोल कर देता है, इसलिए हम लोग इस, इसको भी रखे हैं। बशर्ते आपको फंगीसाइड को पहले डालना है टंकी में, उसके बाद जो पाइमेट्रोजिन और आपका बीपीएम से उसको डालना है और लास्ट में इथियान साइपर। और बशर्ते पानी नहीं फटना चाहिए। आपको कॉम्बिनेशन मैंने जैसा बताया वैसा ही लेना है और जितनी मात्रा में बताया उतना ही लेना है। बात करें कीमत की तो पाइमेट्रोजिन के 120 ग्राम की कीमत लगभग पाँच सौ रुपये के करीब पड़ती है। वहीं बीपीएमसी के 500 सौ एमएल की कीमत लगभग साढ़े तीन सौ रुपये के करीब पड़ती है। वहीं बात करें इथियान साइपर की तो इथियान साइपर की इसकी 250 ml की कीमत लगभग ढाई सौ रुपये के करीब पड़ती है। इथियान साइपर को भी हम लोग 40 से 50 ml प्रति टंकी के हिसाब से 400 से 500 ml दवाई को 150 से 200 लीटर पानी में घोलकर इस्तेमाल करने वाले हैं। इथियान साइपर को भी बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है, ये इसका इस्तेमाल करने वाले हैं। और बात करें एजोक्सी डाइफेनाकोनाजोल का तो इसके 250 ml दवाई को डेढ़ सौ से 200 लीटर पानी में घोलकर प्रति एकड़ के हिसाब से 8 से 10 टंकी बनाकर एक एकड़ में इस्तेमाल करने वाले हैं। एजोक्सीस्ट्रोबिन और डाइफेनाकोनाजोल को भी बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। इन सबको हम लोग एक साथ मिक्स करके डालने वाले हैं, बशर्ते हमें फंजीसाइड को पहले डालना पड़ेगा टंकी में, उसके बाद सबको डालना है। और लास्ट में हम लोग चिपको का इस्तेमाल करने वाले हैं, सिलिकॉन बेस वाला। तो अगर मेरा ये प्रयास आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को सेलेक्ट ऑल पर जरूर सेलेक्ट करें ताकि ऐसे ही एग्रीकल्चर से रिलेटेड वीडियोस आप तक पहुंचती रहेगी
पहुंचती रहेगी। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान, जय छत्तीसगढ़।